असलाव अलेकुम, हेलो इवरीवन, विल्कम बैक टू माई चैनल, कैसे आप सब लोग, होफिली आप सब लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ, आज मैं लेकर आए हूँ, गिहूं के आठे से बने वे लच्छे पराठे, जिसे मैंने दो तरह से बनाया है, बहुत ही यूनिक, बहुत ही डिलेशियस, तो गेहूं के आठे से भी आप लच्छे दार लच्छा पराठा बना सकते हैं, टिपस और ट्रिक के साथ, आप इसे फॉलो करें, बहुत ही जबरदस्त, और बहुत ही हेल्दी लच्छा पराठा भाप को बनाना बताऊंगी, तो इसके लिए मैंने ल पराठा से हां से इस तरह से क्रश कर लेंगे, नमक, वन टी स्पून, बहुत ही करम वाइल डाला है, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं, तो दो टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें कुकिंग वाइल डाला है, अब इसका डो तेयार कर लेते हैं, पहले आँटे को अच्छ पराठा बनाओंगी तो पहले कार्लिक वाला तो गार्लिक लिया, बारिक चॉप्ट के लिया, हारी मेश और धन्या की पत्ती, और दूसरा पराठा मैं बना रही हो तो इसके लिए मैने लिया है, मैगी किचेन मैजिक मसाला, एक पैकेट मैने लिया और इसमें डाला हाफ टी स्पून कश्मीरी लान मिश पॉडर, और इसे अची तरह से मिक्स करके इसमें पानी मिला लेंगे, दो या तीन टेबल स्पून आप चाहे तो इस तरह से पॉडर भी रख सकते हैं, बहुत सा बंदस हुआ था ये, आटा को मैं पर अची तरह से नीट कर ले रही हूं, तो ज और आटे की मदस से इसे बारीक बिल लेना है, जतना पॉसिबल हो सके उतना आप इसको पतला कर ले, देखिए, बिल्कुल आटे का मैंने बनाया, इसमें मादा नहीं उसकिया है, बहुत ही सबर्दस हुआ था, बहुत अच्छे इसके लेर्स आया थे, अब इसमें मैं लगा ले रही हों कुकिंग वैल, तो वन टीस्पून के करी मैंने कुकिंग वैल लगाया है, बहुत कम तेल के साथ, बहुत ही अच्छा तेयार हुआ था गिल अच्छा पराठा, अब इसके उपर बारीक कटवा मैं लेसुन डाल रही हूँ, हर इमेज, और धनिया की पती, इसे मैं हमेशा बनाती हूँ, तो इसे मैं हलके हाथों से बेल ले रही हूँ, ताकि अच्छी तरह से सेट कर जाए, धनिया की पती और जो लहसुन है, अब इसके उपर आटा मैंने डस्त किया है, थोड़ा आटा स्यादा हो गया था, तो इस तरह से आप छलनी से करें तो ब बारीक मैंने इस तरह से काट लिया है, इस तरह से लच्छा प्राठा बनाया जाता है, एक के उपर एक इस तरह से रख लेना है, इस तरह से, यहां पर भी मैंने कुकिंग वाल का यूस नहीं किया, हिल्दी प्राठा पच्छों को बना के दें, चटनी के साथ, या टमाटो स के साथ पचे बहुत शौक सिखाएंगे अब इस तरह से से रूल कर ले रही हूं मैं तो दिखिए तयार हो क्या है हम मैं दूसरे फ्लेवर वला अच्छा पराठा ते क्यार करी हूं तो मैंने दूसरे बाल्स को इस तरह से बे लिया बिल्कुल पतला जितना पासिबल हो सके और उसमें जो मैं इस तरह से स्पीड कर रहे हूं मसाला जो तयार किया था मैंने मैजिक मसाला आप जहें तो ब्रश की मतब्स से करें मैं हाथ से ही कर रही हूं स्यादा कमसर्टिबल लगता मुझे बहुत ही टेस्टी हुआ था यह उससे पहले मैंने ऐल लगा लिया था वन टीस्पून से थोड़ा कमी दिया अचे इस तरह से डास्ट कर लेना है आए आप हम ऐसी तरह मोल ले है इस तरह से जैसे बच्पन में हम लोग काफस के पंखे बनाते थे हैं पैल बनाते थे उसी तरह से इस तरह से इसे हो लेना है और रोल कर लेना किस तरो कर लेना है तो बहुत ही ये इजी को च्छा प्राटा जो को अ उसके बीच में इस्क रेसे जान किसा बेल में आपके सर्च कर लेना जो इसी मदह किसे बहुत ही फ्लेगत फुल हुआ था और यह लिए प्राथा है उसके बहुत कम वाल लगाया था बटर का भी यूज मैंने नहीं किया था देखी लेयर्स पता चल रहे हैं साफ इसमें बहुत सारे लेयर्स हो इते बहुत ही घ्रिस्पी बहुत ही फस्ता इसके उपर मैं डाली है क सूरी में थी में के सीटी में की डालके अपर्जार मैं पराथा इसे लैंए पर्णा पर चाहां दौर रहे हैं अब Why तभा भी ले सकते हैं पर आलिक पराथा जिस तरह सका जाता है उसी तरह से थोड़ा सा वाइल लगा करके मैं इसे तयार कर लिया है आप जाएं जिसमें बटर भी लगा सकते हैं अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैंने भूछ थोड़ा सा इसमें वाइल का इस व्यूज कि था और इसके बहुत अच्छे लेयर्स आए थे जो कि मैं मेरा कैमरा नहीं कैप्चर कर सका और बहुत ही जबरदस्त हुआ था तैयार हो गया है ये इसी तरह से मैं मसाले तार्ज मैंने जो बनाए है पराठे उसे भी से इक लोंगी बिल्कुल थोड़ा सा हुआल लगा करके विवस आपको ये रिसीपी पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स में अपना फीड़ बैक जरूर दें और में चैनल को जिन्होंने सबस्क्राइब नहीं किया कारणी चैनल को सबस्क्राइब करें इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉल झाली जरूर लाइक करें बादी कités कार हैओा खेंपक जिन्होंने प्ली छेखें तो